नमस्कार दोस्तों, RailPath चैनल पे फिर से एक नई वीडियो के साथ आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त प्रवीण सर और आज डिस्कस करेंगे हाल ही में हुए 8 जनवरी 2023 के खुर्दा मंडल में JE PWAY का एग्जाम हुआ है, उसी क्वेश्चन एनालिसिस के बारे में। तो दोस्तों, मैं फर्स्ट पार्ट पहले अपलोड कर दिया हूं, अगर आप फर्स्ट पार्ट नहीं देखे हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, जिसे आप फर्स्ट पार्ट भी देख सकेंगे। तो अब मैं सेकंड पार्ट के फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ लेकर चलता हूं। जब तक आप मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए और दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए। तो ये सेकंड पार्ट का फर्स्ट क्वेश्चन है। समपार पर रखरखाव के बाद चेक रेल ना लगा पाने की स्थिति में डैश किलोमीटर प्रति घंटा का प्रतिबंध लगाना होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 30 किलोमीटर प्रति घंटा, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। पुल पर रनिंग रेल और गार्ड रेल के बीच की दूरी कितनी होती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 250 प्लस माइनस 50 एम एम, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। पटरी के उपयोग होने वाली गिट्टी की इम्पैक्ट वैल्यू की अधिकतम सीमा कितनी होती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 20%, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। एल डब्ल्यू आर में रखरखाव संचालन को किस तापमान सीमा तक सीमित रखा जाना चाहिए? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा टी डी प्लस टेन से T D minus thirty degree, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अगर मेरे वीडियो को देखते हैं तो देखने के बाद एक बार कमेंट सेक्शन ज़रूर देखें, क्योंकि किसी क्वेश्चन का आंसर अगर गलत होता है तो मैं कमेंट में सही आंसर को पिन कर देता हूं, जिससे आप देखकर उसे सुधार लेंगे। हाई लेवल यात्री प्लेटफॉर्म की अधिकतम ऊंचाई रेल स्तर से कितनी होनी चाहिए? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 840 एम एम, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। फॉलिंग मार्क बोर्ड का साइज डैश एम एम होता है। तो फॉलिंग मार्क का साइज क्या होता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 1500 इंटू दो सौ पचास इंटू एक सौ पच्चीस, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। निकटतम ट्रैक सेंटर से गेट गुमटी तक की न्यूनतम दूरी डैश मीटर होनी चाहिए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 6 मीटर, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा।
टैम्पिंग मशीन के लिए आवश्यक न्यूनतम क्लीन कुशन डैश है। तो क्लीन कुशन कितना हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा डेढ़ सौ एम एम, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। One in eight and half symmetrical slipped curve switch पर अधिकतम गति सीमा डैश है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा तीस किलोमीटर प्रति घंटा। सिमेट्रिकल स्विच रहा तो तीस किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा। इसका आंसर सी हो जाएगा। जब क्लोजर रेल को ट्रैक में लगाया जाता है तो डैश किलोमीटर प्रति घंटा का प्रतिबंध लगाया जाना चाहिए। तो इसका आंसर हो जाएगा तीस किलोमीटर प्रति घंटा, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। टैम्पिंग कार्य के खत्म होने पर डैश की या उससे कम की रैंप दी जानी चाहिए। तो इसका आंसर हो जाएगा कितना? इसका आंसर हो जाएगा वन इन एक हज़ार, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। एल डब्ल्यू आर के लिए अधिकतम वक्रता की सीमा डैश है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा चार डिग्री, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। बीजी ट्रैक पर तीन डेटोनेटर को खतरे की जगह कितनी दूरी पर लगाना चाहिए? तो तीन डेटोनेटर कहाँ लगाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा बारह सौ मीटर पे, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। एल डब्ल्यू आर पर अधिकतम स्वीकार्य ढाल यानी ग्रेडियंट की सीमा डैश है। तो एल डब्ल्यू आर का ग्रेडियंट जो है अधिकतम कितना होना चाहिए? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? वन इन हंड्रेड, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। सौ मीटर से कम के मुख्य स्पाइन के पुल पर ट्रॉली रिफ्यूजस की अधिकतम दूरी डैश है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा सौ मीटर, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। सभी फाटकों पर सेंसिटिव टीबीयू लेने की व्यवस्था एस एस सी पी वे को डैश आवृत्ति पर करनी चाहिए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा प्रत्येक तीन साल में एक बार, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा।
अगर आप भी JE PWAY की तैयारी करते हैं या करना चाहते हैं तो JE PWAY previous year question paper 2022 आपके लिए टॉनिक की तरह लाभदायक होगा। इसमें 2022 का टोटल 14 सेट यानी 1500 क्वेश्चन कवर किया गया है। अगर आप लेना चाहते हैं तो व्हाट्सएप से संपर्क करके या डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं।
I R P W M के अनुसार ब्लॉक के पूर्व ब्लॉक के दौरान और ब्लॉक के बाद सभी पूर्वापेक्षाएं सुनिश्चित करने एवं ट्रैक मशीन के अनुसार गुणवत्ता आउटपुट के लिए कौन जिम्मेदार हैं? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा सीनियर सेक्शन इंजीनियर रेलपथ प्रभारी और सीनियर जूनियर इंजीनियर रेलपथ सेक्शनल एवं अनुभागीय, यानी इसका आंसर जो है ए एंड बी दोनों हो जाएगा, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। प्रत्येक गैंगमेट, कीमैन और ट्रैक मेंटेनर को हाथ और डेटोनेटर सिग्नल का सही ज्ञान होना चाहिए और निम्नलिखित में से किस नियमों पर दक्षता होनी चाहिए? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा, यानी इनमें से सभी हो जाएगा। पांचों चीज़ों को ज्ञान होना चाहिए। तो ये पांच चीज़ कौन सा कौन सा है? तो ये सुरक्षा पहले नियम, दूसरा नियम है सुरक्षित दूरी एवं डेटोनेटर लगाने की विधि, तीसरा नियम है आपातकालीन स्थिति में ट्रैक की सुरक्षा को प्रभावित करने वाले काम के दौरान लाइन की सुरक्षा का ज्ञान, उसके बाद है हॉट एक्सल या ट्रेन पार्टिंग होने पर की जाने वाली कार्रवाई का ज्ञान और आपात स्थिति में पेट्रोलिंग, गश्त एवं छेड़छाड़ तोड़फोड़ की आशंका होने पर की जाने वाली कार्यवाही का ज्ञान। तो ये इसका आंसर इनमें से सभी हो जाएगा, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। यदि कोई गेटमैन यह देखता है कि कोई रेलगाड़ी पार्ट हो गई है तो क्या करेगा? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ड्राइवर को स्टॉप हैंड सिग्नल नहीं दिखाएगा, लेकिन चिल्लाकर इशारे से या अन्य तरीकों से ड्राइवर और गार्ड को ध्यान आकर्षित करने का प्रयास करेगा, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। सभी ट्रैक नवीकरण, पूर्ण ट्रैक नवीकरण और स्लीपर नवीकरण के दौरान दोहरीकरण, गेज परिवर्तन, मुख्य लाइन के लिए नई लाइन निर्माण कार्यों के लिए न्यूनतम स्लीपर घनत्व संख्या डैश प्रति किलोमीटर होगी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 1660, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। डबल लाइन स्ट्रेट ट्रैक के लिए बैंक और कटिंग साइड ड्रेन को छोड़कर में नए कार्यों, मौजूदा कार्यों में बदलाव के लिए न्यूनतम फॉर्मेशन चौड़ाई डैश सुनिश्चित है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा तेरह एक सौ साठ एम एम, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। गोलाई पर अतिरिक्त फॉर्मेशन चौड़ाई सहित सिंगल या डबल लाइन के लिए निर्दिष्ट न्यूनतम फॉर्मेशन चौड़ाई सुनिश्चित करने के साथ साथ स्ट्रेट ट्रैक और गोलाई दोनों के लिए शेष की न्यूनतम चौड़ाई डैश सुनिश्चित की जानी चाहिए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 90 सेंटीमीटर, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा।
Toe off switch off nose of crossing से डैश तक कैंट का कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए, उन मामलों को छोड़कर जहां पॉइंट और क्रॉसिंग का ट्रांजिशन वाले हिस्से से लिया गया हो। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 20 मीटर, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। 110 किलोमीटर प्रति घंटे से कम और 50 किलोमीटर प्रति घंटे तक की गति के लिए कर्व के लिए रीअलाइनमेंट का मापदंड क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 20 एम एम या औसत वर्षायन का 20% जो भी अधिक हो। तो इसका आंसर सी हो जाएगा। गैंग विशेष निर्देशों द्वारा नियुक्त किसी सक्षम रेल सेवक जो कि डैश है या किसी सक्षम रेल सेवक की पूर्व अनुमति के बिना किसी भी ऐसे कार्य को शुरू नहीं करेगा जिसमें ट्रेन या यातायात के लिए खतरा हो। जिस रेल सेवक ने अनुमति दी है उसे कार्य के परीक्षण के लिए स्वयं साइट पर उपस्थित होना चाहिए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा जेई या एसएससी RailPath, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। विशेष निर्देशों द्वारा नियुक्त योग्य व्यक्ति की उपस्थिति को छोड़कर कोई ट्राली, मोटर ट्राली या लोरी को लाइन पर नहीं रखा जाएगा। उस योग्य व्यक्ति की योग्यता का प्रमाण पत्र डैश द्वारा जारी किया जाना चाहिए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा एडीएन के द्वारा, यानी सहायक मंडल इंजीनियर। इसका आंसर सी हो जाएगा। दोस्तों अगर इसमें कट ऑफ की बात अगर की जाए तो जनरल का कट ऑफ जो है 70% तक रहेगा, क्योंकि ये क्वेश्चन काफ़ी टफ है। तो आप जो 70% अगर बना लिए हैं तो वो सिक्योर है कि उसका रिजल्ट आने के चांस रहेंगे। रेल नवीकरण के लिए निम्नलिखित मापदंड है। रेल नवीकरण पर विचार किया जाना है यदि, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा यदि उपरोक्त में से कोई एक संतुष्ट है, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। कंक्रीट स्लीपरों को प्रतिस्थापन नवीकरण के लिए अर्हता माना जाएगा यदि उन्होंने रेल सीट स्थानों पर 3 एमएम से अधिक खांचा गड्ढा विकसित हो गया हो, उनके इंसर्ट टूटे हुए हो या लंबे हो गए हो या आवश्यक टो लोड प्रदान करने में सक्षम नहीं है, स्लीपर स्वयं टूट गया हो या कोई अन्य कारण है जिसके लिए वे गेज और लेवल को पकड़ने में सक्षम नहीं है, जहां केवल रीस्फिलिंग उचित है यह निरंतर खंडों में किया जाना चाहिए। निकले हुए सेवा योग्य स्लीपरों का उपयोग कहीं और आकस्मिक प्रतिस्थापन नवीकरण के लिए उपयोग किया जाना चाहिए। निरंतर स्लीपर नवीकरण किया जाना चाहिए यदि उस पैच में नवीकरण मापदंड को अर्हता प्रदान करने वाले स्लीपरों का प्रतिशत डैश से अधिक हो। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ट्वेंटी परसेंट, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। Rail Path की गुणवत्ता के वस्तुनिष्ठ मूल्यांकन के लिए भारतीय रेलवे में निम्नलिखित यांत्रिक साधनों का उपयोग किया जा रहा है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ट्रैक रिकॉर्डिंग कार, ऑसिलेशन निगरानी प्रणाली और ऑसिलोग्राफ कार। तो इनमें से सभी हो जाएगा, इसका आंसर डी हो जाएगा। ट्रैक की गुणवत्ता का आकलन करने के लिए नीचे दी गई vertical and lateral oscillation peak की सीमा के आधार पर किया जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 110 किलोमीटर प्रति घंटे से अधिक गति वाले मार्ग पर ए एंड बी मार्गों पर 0.15 जी से अधिक और 110 किलोमीटर प्रति घंटे से अधिक वाले मार्गों पर 0.2 जी से अधिक, यानी इसका आंसर जो है 80 का सी हो जाएगा। 30 किलोमीटर प्रति घंटे की कम गति के लिए 3 मीटर कार्ड पर ट्विस्ट की अधिकतम सीमा क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 3.6 एम एम, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। Through packing by conventional manual method involve following activities the sequence of which is. तो आपको सीरियल में सजाना है कि मैनुअल थ्रू मैनुअल पैकिंग में आप पहले क्या करेंगे उसके बाद क्या करेंगे। तो इसका आंसर बी हो जाएगा। आप इसको थोड़ा ध्यान से देख लेंगे, इसका आंसर बी हो जाएगा। ब्रिज पर स्टील स्लीपरों के लिए अधिकतम centre to centre sleeper space dash M M होना चाहिए। ज्वाइंट स्लीपर के बीच स्पष्ट दूरी डैश एम एम से अधिक नहीं होनी चाहिए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 600 एम एम और 200 एम एम, इसका आंसर सी हो जाएगा। स्टेशन यार्डों में अधिकतम ढाल जब तक कि विशेष सुरक्षा उपकरण को नहीं अपनाया जाता है और या अनुमोदित विशेष निर्देशों के अनुसार दुर्घटना को रोकने के लिए विशेष नियम लागू नहीं किए जाते हैं नए कार्यों और मौजूदा कार्यों में परिवर्तन के लिए। तो ये एक वन इन ट्वेल्व हंड्रेड अनुशंसित है और अधिकतम ढाल वन इन फोर हंड्रेड की अनुमति है। तो इसका आंसर ए हो जाएगा।
ट्रैक के मध्य से यात्री प्लेटफॉर्म कोपिंग के फेस तक की क्षैतिज दूरी अधिकतम डैश एम एम न्यूनतम डैश एम एम होनी चाहिए। तो अधिकतम 1680 और न्यूनतम 1670, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। डैश मीटर की दूरी पर एक ध्वजावाहक द्वारा संरक्षित किया जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 1200 मीटर, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। रेल लेवल में टीपी एंड टीजी बोर्ड की स्पष्ट ऊंचाई कितनी डैश मीटर होनी चाहिए? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? रेल लेवल से कितना होनी चाहिए? तो 1.65, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। फाटक पर हाइट गेज की क्लियर हाइट डैश मीटर होनी चाहिए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 4.76 से 4.78, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। R O B F O B के मामले में गार्ड रेल को ट्रैक के मध्य से डैश मीटर की दूरी से कम नहीं दूरी स्थित कॉलम एम्बैंकमेंट के निकट ट्रैक पर प्रदान किया जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 8 मीटर पे, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। क्रॉसिंग के चेक रेल का क्लियरेंस को कहाँ मापा जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर आप लोगों के लिए छोड़ दिए हैं, आप लोग कमेंट में बताएंगे कि इसका आंसर क्या हो जाएगा। रेल फ्रैक्चर होने पर आपातकालीन मरम्मत पूरी होने के बाद ट्रेनों को पास किया जाना चाहिए। पहली ट्रेन स्टॉप और 10 किलोमीटर प्रति घंटा, बाद की ट्रेनें 10 किलोमीटर प्रति घंटा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 20 किलोमीटर प्रति घंटा, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। F R M machine dash के लिए प्रयोग किया जाता है। तो एफ आर एम मशीन जो है किसके लिए प्रयोग किया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा शोल्डर गिट्टी की सफाई के लिए, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। एक विद्युत खंड में रेल फ्रैक्चर के मामले में खंडित रेल के दोनों सिरों को पहले अस्थायी रूप से डैश में जोड़ा जाना चाहिए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा अनुमोदित डिजाइन का मेटल जंपर, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। अस्थायी पथ के कर्मचारियों को सलाह दी जाती है कि जब बिजली संचालित ट्रेन डैश के भीतर हो तो पटरी से दूर रहें और रेल के संपर्क में नहीं आए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 250 मीटर, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा।
दृश्यमान यूएसएफडी डिफेक्टिव दोष वाला वेल्डिंग फेलियर एक डैश है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा परिहाय वेल्डिंग फेलियर, यानी इसका आंसर ये हो जाएगा। प्लेन ट्रैक की डीप स्क्रीनिंग डैश की जानी चाहिए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा यदि 130 किलोमीटर प्रति घंटे से कम अनुभागीय गति वाले खंड के लिए स्वच्छ साफ गिट्टी कुशन 150 एमएम से कम है, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। 10 एमएम मोटाई के सी जी आर एस पी की नॉर्मल लाइफ डैश होती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 8 वर्ष या 400 जी एम टी जो भी पहले हो, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। अन्य निर्धारित शर्तों के पूर्ण होने पर one in twelve thick web switch के लिए अनुमेय गति डैश किलोमीटर प्रति घंटा है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 50 किलोमीटर प्रति घंटा, यानी आंसर बी हो जाएगा। पॉइंट एंड क्रॉसिंग को तब तक डैश रखा जाना चाहिए जब तक कि ड्राइंग में अन्यथा निर्दिष्ट न किया गया हो। इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा बिना किसी कैंट के साथ, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। एक टंक रेल को चिप्ड टूटा हुआ तब कहा जाता है जब टो से डैश एम एम के अंदर टंक रेल डैश एम एम से अधिक गहराई तक घिसी हुई या टूटी हुई हो, इस टूटे हुए हिस्से का कुल योग 200 एम एम से अधिक हो। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? हज़ार एम एम यानी एक मीटर के अंदर 10 जगह मिलाकर 200 एम एम से अधिक अगर हो जाता है तो उसे टूटा हुआ माना जाएगा। तो इसका आंसर सी हो जाएगा। हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 14 सितंबर, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। भारत की राजभाषा क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा देवनागरी लिपि हिंदी, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। खुरदा रोड मंडल किस क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ग क्षेत्र में, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। राजभाषा आयोग की सिफारिश पर गठित समिति का पहला अध्यक्ष कौन था? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा बीजी पंत, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा।
भारत के किस राज्य पर राजभाषा नियम लागू नहीं होता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा तमिलनाडु, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। अवार्ड शब्द का हिंदी में अनुवाद करें तो अवार्ड मीन्स क्या होता है? तो ये होता है पुरस्कृत, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। सैंक्शन शब्द का हिंदी में अनुवाद करें, सैंक्शन मीन्स क्या होता है? स्वीकृत, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। अनुमोदित शब्द का अंग्रेजी अनुवाद करें तो अनुमोदित को अंग्रेजी में क्या बोलेंगे? अप्रूव्ड, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। आदेश शब्द का अंग्रेजी अनुवाद करें तो आदेश का अंग्रेजी में ऑर्डर, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। प्रशिक्षण शब्द का अंग्रेजी अनुवाद करें तो प्रशिक्षण शब्द का अंग्रेजी हो जाएगा ट्रेनिंग, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। आशा करता हूं दोस्तों आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और आपसे अनुरोध है कि आप एक बार वीडियो देखने के बाद आप कमेंट को ज़रूर देखें। अगर कोई क्वेश्चन में गलत है तो आप कमेंट करके उस क्वेश्चन को सुझाव दें।